Hi guys welcome back to my channel. तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी स्मूथनिंग करवाने के बाद हम कौन सी गलतियां करते हैं जिससे हमारे बाल बहुत ज़्यादा पतले हो जाते हैं। साथ में फ्रेंड्स मैं आपके साथ एक hair oil का रिव्यू शेयर करूंगी जो कि आपके बालों में जो भी प्रॉब्लम्स होगी hairfall की, या आपके बाल बहुत ज़्यादा डैमेज हो चुके होंगे, सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेगा। वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगेगी वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो आप देख सकते हो मेरे बालों की लेंथ, मुझे स्मूथनिंग करवाए है सिक्स मंथ हो चुकी हैं। स्मूथनिंग के रिलेटेड मैं काफ़ी ज़्यादा वीडियोस अपने चैनल पे शेयर करती हूँ कि अपने अपने बालों की केयर आपको कैसे करनी है, अपने बालों को डैमेज होने से कैसे आपको बचाना है, कौन से प्रोडक्ट्स अपने बालों पे यूज़ करने हैं, बालों में शाइनिंग आपको कैसे लानी है। स्मूथनिंग करवाने के बाद हम हमें अपने बालों की बहुत ज़्यादा अच्छे से केयर करनी पड़ती है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा केमिकल वाला ट्रीटमेंट हमारे बालों पर यूज़ किया जाता है, जिसके कारण हमारे बाल बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाते हैं। जब हम स्मूथनिंग करवाते हैं तब तो हमारे बाल बहुत ज़्यादा shiny and long and healthy लगती हैं, बट थोड़ी टाइम बाद ही दो तीन मंथ्स बाद ही हमारे बाल बहुत ज़्यादा रफ एंड डैमेज हो जाती हैं, जिसके कम जिसके कारण हमारे बाल बहुत ज़्यादा थिन हो जाते हैं। तो हम अपने बालों पे काफ़ी ज़्यादा अलग अलग प्रोडक्ट यूज़ करते हैं। तो हम चाहते हैं कि हमारा बिल्कुल भी hairfall ना हो, जब हम कॉम करें एक भी बाल हमारा ना टूटे, जिसके कारण हम काफ़ी ज़्यादा अच्छे प्रोडक्ट भी यूज़ करते हैं। बट कुछ गलतियां हम कर लेते हैं जिसके कारण हमारे जो बाल होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा पतले हो जाते हैं, डैमेज हो जाती हैं। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा रही हूँ, ऐसे हेयर बैंड्स आपको बिल्कुल भी नहीं लगाने हैं अगर आपने स्मूथनिंग करवाई है, रिबॉन्डिंग करवाई है, क्योंकि जब इसे हम अपने बालों में से निकालेंगे हमारा जो हमारे जो बाल हो गए इतने ज़्यादा रफ़ हो जाएंगे, आगे से हमारी जो ग्रोथ होगी बिल्कुल ख़राब हो जाएगी। स्मूथनिंग हमारी इससे ख़राब हो सकती है। जब हम इसे अपने बालों में से निकालेंगे तो हमारे काफ़ी ज़्यादा बाल इससे टूट भी सकते सकते हैं। तो आपको ध्यान रखना है कि अगर आपने स्मूथनिंग या रिबॉन्डिंग करवाई है उसके बाद आपको ऐसे वाले हेयर बैंड्स वगैरह यूज़ नहीं करनी है जिससे आपके बाल रफ़ हो, डैमेज हो, आपका hairfall हो। स्मूथनिंग करवाने के बाद तो हमें अपने बालों की काफ़ी ज़्यादा अच्छे से केयर करनी चाहिए क्योंकि काफ़ी ज़्यादा हमारे बालों को स्ट्रेट किया जाता है, इससे इसके कारण हमारा hairfall भी होना स्टार्ट हो सकता है। तो काफ़ी ज़्यादा अच्छे प्रोडक्ट्स हमें अपने बालों पे यूज़ करने चाहिए, कुछ ऐसी गलतियां हमें नहीं करनी चाहिए जिससे हमारे बाल टूट सके। तो जब भी आपको बाहर जाना है, जैसे कि समर स्टार्ट हो चुका है, तो समर्स में अगर आपको बाहर जाना है अपने बालों को अच्छे से कवर करके ही जाना है। कोई भी दुपट्टे की हेल्प से या मफलर की हेल्प से आप अपने बालों को कवर करें, जो भी यूवी रेज़ हो हमारे बालों पे वो ना पड़े, इसके कारण भी हमारा hairfall हो सकता है। अगर आप अपने बाल को केयर कवर करके बाहर नहीं जाती हैं तो जब भी आपको बाहर वगैरह जाना है तो आपको अपने बालों को अच्छे से कवर ले कर कवर कर लेना है। तो आप ये वाला टिप भी ज़रूर फॉलो करें। तो आप ये ऑयल की वीडियो देख लें फ्रेंड्स, ये मुझे रिसीव हुआ है Mars by GHC।
GHC से बहुत ज़्यादा अच्छी ये कंपनी है। इसके जो प्रोडक्ट्स होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे होते हैं। जो ये मेरे पास ऑयल है, इसमें onionoil है, bhringrajoil है, teatreeoil है और brahmioil है, jojobaoil है। आपके जो बहुत ज़्यादा hairfall हो रहा हो रहा होगा, आप अगर गंजेपन से परेशान हैं, आपकी न्यू hairgrowth नहीं हो रही है, बाल बहुत ज़्यादा रफ है, डैमेज है, तो आप इस ऑयल ऑयल को एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। क्योंकि फ्रेंड अगर हम smoothening या रिबॉन्डिंग भी करवा लेते हैं, उसके बाद हम कोई लाइट वेट ऑयल ट्राई करना चाहते हैं तो ये काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट ऑयल है। आप देख सकते हो सब कुछ इसमें मेंशन है कि ये ऑयल हमारे बालों पे कैसे वर्क करेगा। बहुत ज़्यादा अच्छे इसके बेनिफिट्स हैं। ये आपके बालों को मॉइस्चराइज़ करेगा, हाइड्रेशन प्रोवाइड करेगा, बालों को काफ़ी ज़्यादा smooth and smooth and shiny बनाने में हेल्प करेगा, ब्लड को फ्लो करेगा, जिससे आपकी न्यू hairgrowth भी होगी। इसका प्राइस मैं आपको बता दूं सेवन नाइन्टी नाइन रुपीज़ इसका प्राइस है। प्रमोट करेगा hairgrowth को, इंक्रीज़ करेगा ब्लड सर्कुलेशन को, नरिश करेगा हेयर फॉलिकल्स को। तो आप इसे एक बार ट्राई करके देख सकते हैं। आप देख सकते हो मैं आपको इसकी पूरी पैकेजिंग दिखा रही हूँ। अफोर्डेबल भी है और फ्रेंड्स काफ़ी लंबे समय तक आपका ये वाला ऑयल चल जाएगा। फुल बॉटल आप देख सकते हो, काफ़ी ज़्यादा अच्छी हमें इसकी क्वांटिटी दी गई है। तो आप देख सकते हो इसको अगर आप इसे फ्लिप टॉप पैकेजिंग में है तो ऐसे ऐसे ओपन करेंगे तो ऑयल आपका निकल जाएगा। और आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा अच्छी इसकी क्वान्टिटी है। अगर आप इसे परचेज़ करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दिया है, उसके थ्रू आप इसे परचेज़ कर सकते हैं। जैसे कि big holi sale offer चल रहा है तो अपटो 50% ऑफ आपको हर एक प्रोडक्ट पे मिलेगा। तो आप इसे जल्दी से बाय कर लें, बहुत ज़्यादा अच्छे इसके रिजल्ट है। अगर आपने smoothening करवाई है, रिबॉन्डिंग करवाई है, चाहे आपने smoothening rebonding नहीं भी करवाई है तब भी आप इसे यूज़ कर सकती हैं। आपको इसे स्कैल्प पे लगाना है, बालों की लेंथ पे लगाना है। आप देख सकते हो किस तरीके से बालों पे मैं ये लगा रही हूँ। बालों पे अगर आप इसे लगा रहे हैं, आपके बाल नीट एंड क्लीन होने चाहिए। कब भी जब भी हम कोई रेमेडी ट्राई करते हैं, ऑयल ट्राई करते हैं, हमारे बाल पहले से बिल्कुल अच्छे से क्लीन होने चाहिए, तब भी हमें उसे उसके अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। तो आप इसे ज़रूर एक बार ट्राई करके देखिए, क्योंकि समर्स में हम कोई ऐसे ही ऑयल ट्राई करना चाहते हो जो बिल्कुल लाइट वेट हो, हमारे बाल पे ग्रीसी ना हो, हमारे बाल पे चिपचिपा ना हो। तो ये ऑयल बहुत ज़्यादा लाइट वेट है। मैंने खुद इसको ट्राई किया है, उसके बाद ही मैं आपके साथ इसका रिव्यू शेयर कर रही हूँ। मुझे इसके रिज़ल्ट बहुत ज़्यादा अच्छे लगे हैं। बालों को ये बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं करता है, बालों पे बहुत ज़्यादा लाइट वेट है। इसकी जो फ्रेगरेंस है वो भी मुझे बहुत ज़्यादा लाइट वेट लगी, क्योंकि कुछ लोगों को स्ट्रॉन्ग फ्रेगरेंस वाले ऑयल या शैम्पू सूट नहीं करते। जो इसकी फ्रेगरेंस है बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट है। वीक में अगर आप इसे एक से दो बार भी अपने बालों पे लगाएंगे, जो बालों की लेंथ होगी वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ होगी, आपका hairfall बहुत हद तक कम हो जाएगा। 95% तक को hairfall इससे आपका कंट्रोल होगा अगर आप इसे वीक में दो बार भी लगाएंगे। मुझे जो इसके रिज़ल्ट है बहुत ज़्यादा अच्छे लगे। समर्स में ये ऑयल बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। अगर आपकी न्यू hairgrowth नहीं होती है, बाल आपके बहुत ज़्यादा टूटती हैं, आपको स्प्लिट एंड्स की प्रॉब्लम प्रॉब्लम है, आपके बाल बहुत ज़्यादा डैमेज है, थिन हेयर है, आपके न्यू hairgrowth आपकी नहीं हो रही है, तो आप मेरे कहने पे ये वाला ऑयल एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने इसका लिंक दिया है। बालों की लेंथ पे जो हमारी नीचे एंड्स होते हैं उस पर आपको इस ऑयल को अच्छे से लगाना है। आप इसे ओवरनाइट भी रख सकते हैं। नेक्स्ट डे अगर आप अपना हेयर वॉश करेंगे बहुत ज़्यादा अच्छे आपको रिजल्ट मिलेंगे, क्योंकि इसमें जो पांच तरीके का ऑयल है बालों को इतना ज़्यादा सॉफ्ट एंड शाइनी भी बना देगा। तो अगर बाद में आप कॉम्बिंग भी करेंगे इस ऑयल को, एक भी बाल आपका नहीं टूटेगा। मैं आपको दिखा रही हूँ, आप देख सकते हो एक भी बाल आपका नहीं टूटेगा अगर आप इस ऑयल को लगाएंगे। बहुत ज़्यादा अच्छे इसके रिज़ल्ट हैं। ये आपको काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल प्राइस पे भी मिल जाएगा, क्योंकि बिग सेल holioffer है। अपटो फिफ्टी परसेंट आपको हर एक प्रोडक्ट पे डिस्काउंट मिलेगा। जल्दी से आप इसे बाय करें जाकर। आप देख सकते हो बालों में कितनी ज़रा अच्छी शाइनिंग आ चुकी है। अगर हम अपने बालों को ड्राई रखते हैं स्मूथनिंग करवाने के बाद, तब भी हमारा hairfall बहुत ज़्यादा होता है। तो आपको ऐसे वाले रबर बैंड्स वगैरह भी यूज़ नहीं करने हैं। आप देख सकते हो मैं आपको दिखा रही हूँ, ऐसे वाले रबर बैंड्स अगर आप यूज़ करेंगे आपके बालों में एक बैंड आ सकता है। तो इसके कारण आपको स्क्रंचीज़ ही यूज़ करने हैं। स्क्रंचीज़ अगर आप यूज़ करते हैं बालों में बैंड बिल्कुल भी नहीं आता है।
अगर आप इन बातों का ध्यान रखते हैं तो स्मूथनिंग करवाने के बाद भी आपके बिल्कुल भी बाल नहीं टूटते हैं, क्योंकि अगर स्मूथनिंग वाले बालों को हम एक्स्ट्रा ड्राई रखते हैं, ऑयलिंग नहीं करते हैं, तो बाल जो टूटते टूटते हैं बहुत ज़्यादा हमारा hairfall हो सकता है। आपको ऐसे वाले रबर बैंड्स यूज़ नहीं करने हैं, हेयर बैंड आपको यूज़ नहीं करने हैं, बाहर आपको बालों को कवर करते बगैर नहीं जाना है। इन बातों का आप ज़रूर ध्यान रखें। नीचे से जो हमारे एंड्स होती हैं आपको दो मंथ बाद ट्रिमिंग ज़रूर करवानी है, क्योंकि जो हमारे नीचे एंड्स होते हैं वो बढ़ जाते हैं, तो आपको दो मंथ या तीन मंथ बाद ट्रिमिंग ज़रूर आपको करवानी है। यही कुछ टिप्स होती हैं, अगर आप उन्हें फॉलो करेंगे स्मूथनिंग, रिबॉन्डिंग या केराटिन करवाने के बाद भी आपका एक भी बाल नहीं टूटेगा। अपने बालों को आप वीकली या फिफ्टीन डेज़ में एक बार हेयर पैक या हेयर मास्क ज़रूर लगाएं, बालों को नरिशमेंट मिलेगी, हाइड्रेशन मिलेगी। जो मैंने आपके साथ hairoil की वीडियो शेयर की है, अगर आप इसे ट्राई करना चाहते हो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दी है। अपटो फिफ्टी परसेंट ऑफ आपको हर एक प्रोडक्ट पे मिलेगा। एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लग रही है वीडियो को कर दे लाइक, चैनल को कर दे सब्सक्राइब। मिलती हूँ मैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye.